नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसे कि हम united nations organisation भी बोलते हैं, शॉर्ट में यूएन भी बोलते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आपको आज किस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ। पहले मैं आपको पूरा थ्योरी से समझाऊँगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ होता क्या है, ठीक है। उसके बाद ये भी बताऊँगा कि उसका उद्देश्य क्या होता है, इसके अंग क्या होते हैं, ठीक है, इसकी जो प्रमुख एजेंसियां हैं वो कौन-कौन सी हैं वो आपको बताऊंगा। और लास्ट में ना आपके लिए 50 प्लस एमसीक्यू भी रखा है मैंने। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो फ्रेंड्स, एग्जाम में आपको इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलने वाला। और आपको बताना चाहता हूँ, आज 24 अक्टूबर संयुक्त राष्ट्र दिवस भी है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए वैसे भी बनता था। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की। तो आपको बताना चाहता हूँ, संयुक्त राष्ट्र संघ को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, uno बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं united nations organisation. संयुक्त राष्ट्र एक वैश्विक संगठन है जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना संयुक्त राष्ट्र चार्टर और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कानून द्वारा की गई थी। चार्टर पर 26 जून 1945 को 50 देशों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर किए थे। और आपको बताना चाहता हूँ, पोलैंड देश जो है इसने 15 अक्टूबर 1945 को हस्ताक्षर किए थे। इस तरीके से 1945 में इक्यावन संस्थापक सदस्य थे संयुक्त राष्ट्र संघ के। आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ, 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है हर दिन, क्योंकि 24 अक्टूबर को ही इसकी स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान में 193 सदस्य देश हैं। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ, संयुक्त राष्ट्र में शामिल होने वाला जो एक सौ तिरानवा सदस्य देश है उसका नाम है दक्षिण सूडान, जो कि 2011 में शामिल हुआ था संयुक्त राष्ट्र में। अब देखिए फ्रेंड्स, ये संयुक्त राष्ट्र की बिल्डिंग है, आप ये देख सकते हो फोटो में। और ये अंदर से ये संयुक्त राष्ट्र देखने में आप ये देख सकते हो कि हर एक टेबल पे कौन सा देश का प्रतिनिधि कहाँ बैठेगा, वो सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। और ये जो हॉल है ये संयुक्त राष्ट्र का है अंदर से, ठीक है। ये बाहर से आप बिल्डिंग देख सकते हो संयुक्त राष्ट्र की, जो कि कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में है, यूएसए में। आगे मैं आपको बताना चाहता हूँ, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य होते हैं। ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य हैं, पंद्रह सदस्य हैं। इनमें से जो पाँच स्थायी सदस्य हैं जिन्हें परमानेंट मेंबर कहा जाता है, और दस जो हैं अस्थायी सदस्य हैं, इन्हें दो साल के लिए चुना जाता है। और आपको बताना चाहता हूँ, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पाँच स्थायी सदस्य हैं जिन जो कि हैं चीन, फ्रांस, रूस, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। ये पांचों देशों को स्थायी पाँच कहा जाता है, या बोल सकते हो बिग फाइव कहा जाता है, या पी फाइव के नाम से भी जाना जाता है। इन सभी देशों के पास वीटो की शक्ति है। और इसी के साथ मैं आपको ये पॉइंट जो बता रहा हूँ ना, इसको भी आप डबल स्टार मार्क कर लेना, कई बार एग्जामों में पूछा गया है ये। संयुक्त राष्ट्र ने 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा यानी कि यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स को अपनाया था। तो एग्जाम में पूछा जाता है। अब देखो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ना, ये इंडिया के आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, चाहे वो वनडे एग्जाम है, कोई भी एसएससी का, पी सी एस का, डिफेंस का, रेलवे का और बाकी आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो ना जहाँ पे जीएस आता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ संयुक्त राष्ट्र की जो आधिकारिक भाषा है वो है अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी और स्पेनिश। ठीक है, ये छः भाषा कौन से हैं? ये आधिकारिक भाषा है। और संयुक्त राष्ट्र की जो कार्यकारी भाषा है वो अंग्रेजी और फ्रेंच है, यानी कि इंग्लिश और फ्रेंच है। ये भी आपको ध्यान रखना है। संयुक्त राष्ट्र में एक प्रस्तावना और 111 अनुच्छेद जिन्हें 19 अध्यायों में बांटा गया है। संयुक्त राष्ट्र का मुख्य उद्देश्य दुनिया भर में शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करना है, लेकिन इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र देशों को सम्मान के आधार पर एक दूसरे के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित करने में भी मदद करता है। अब मैं आपको बता देता हूँ संयुक्त राष्ट्र के कुछ प्रमुख उद्देश्य। राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित करना, मानव अधिकारों और मौलिक स्वतंत्रता के प्रति सम्मान को बढ़ावा देना, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और मानवीय समस्याओं के समाधान में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग प्राप्त करना, राष्ट्रों की गतिविधियों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए एक केंद्र के रूप में कार्य करना। संयुक्त राष्ट्र के छः अंग हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। महासभा जिसे कि जनरल असेंबली भी बोलते हैं, सुरक्षा परिषद जिसे कि सिक्योरिटी काउंसिल भी बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी कहा जाता है, आर्थिक व सामाजिक परिषद, सचिवालय और न्यासी परिषद। ये छः अंग हैं संयुक्त राष्ट्र के, एग्जाम में पूछा जाता है ये, ठीक है। अब मैं आपको ना संयुक्त राष्ट्र की कुछ विशेष एजेंसियां बता देता हूँ, उसके बाद हमारा एमसीक्यू स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये जो आपको मैं टोटल मिला के सेवनटीन एजेंसियाँ करवा रहा हूँ ना संयुक्त राष्ट्र का, ये अपने आप में एक टॉपिक है और इसमें से ना एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है, ठीक है। सारे के सारे जो ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे मैंने लिखे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। आप यकीन मानिए एक एक पॉइंट अच्छे से आप नोट डाउन कर लीजिए, बाकी तो एप्लीकेशन पे आपको मिल ही जाएगा मेरा नोट्स, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे खाद्य और कृषि संगठन की। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? रोम, इटली में। स्थापना हुई थी 1945 में। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ जिसे कि आईटीयू बोलते हैं, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, 1865 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष, रोम इटली में इसका मुख्यालय है, 1977 में स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संघ संगठन जिसे कि आईएलओ बोलते हैं, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में इसका मुख्यालय है, 1946 में स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम संगठन लंदन यूनाइटेड किंगडम में मुख्यालय है, 1948 में स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वाशिंगटन डीसी यूएसए में मुख्यालय है, 1945 में स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को पेरिस फ्रांस में मुख्यालय है, 1946 में स्थापना हुई थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की बात हो रही है, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में मुख्यालय है, 1948 में स्थापना हुई थी। संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन वीना ऑस्ट्रिया में इसका मुख्यालय है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, 1966 में स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है, 1944 में स्थापना हुई थी। तो फ्रेंड्स आप ये देख रहे हो ना, सभी के सभी कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। आगे है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O बोलते हैं, इसको आप डबल स्टार मार्क कर लेना। जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में हेडक्वार्टर है, 1967 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष, रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है, 1977 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है universal postal union, Bern Switzerland में इसका मुख्यालय है, 1874 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में मुख्यालय, 1865 में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन, स्पेन मैड्रिड में, मैड्रिड स्पेन मैड्रिड स्पेन में में मुख्यालय 1974 में स्थापना हुई थी। विश्व मौसम विज्ञान संगठन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में इसका मुख्यालय है, 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। विश्व बैंक, ये तो एग्जाम में पूछा ही जाता है, वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका हेडक्वार्टर, 1944 में स्थापना हुई थी। तो फ्रेंड्स ये जितने भी संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसियां थी ना, वो मैंने आपको अच्छे से बता दिया, ठीक है। इसमें से एग्जाम में डायरेक्टली आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब हम एमसीक्यू स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको डेली करंट अफेयर्स पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है current affairs by Ravi YouTube channel, इसे आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए बेस्ट क्वालिटी का करंट अफेयर्स पढ़ाया जाता है बिल्कुल डिटेल में। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको कोई भी ई बुक बाय करनी है, वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ से जाके आप ई बुक्स बाय कर सकते हो अपने रवि सर की, ठीक है, करंट अफेयर्स की भी अवेलेबल है, जी एस की भी अवेलेबल है। और इसी के साथ mobile application Ravi study app आप जरूर इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में। ये ऐप आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा क्योंकि इसमें आपको ना नोट्स मिल जाते हैं मेरे जी एस के और करंट अफेयर्स के, ठीक है। जैसे मैं वीडियो डालता हूँ ना, उसी प्रकार के आपको नोट्स मिल जाते हैं। जरूर इंस्टॉल करना रवि स्टडी ऐप को। और डेली करंट अफेयर जो हम पढ़ाते हैं ना, उसका फ्री पीडीएफ भी यहीं पे आपको मिलेगा। बाकी कोई भी टेस्ट लगाना है आपको, कोई भी आपको ई बुक चाहिए, कोई भी वीडियो कोर्स चाहिए, टेस्ट सीरीज, सब कुछ मिल जाता है यहाँ पे आपको। तो mobile application Ravi study app को जरूर इंस्टॉल करना। बाकी लास्ट में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ जिसे कि uno बोलते हैं, ने 24 अक्टूबर 2024 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 79। 79वां स्थापना दिवस मनाया है 24 अक्टूबर 2024 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने। uno का गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को, ये आपको ध्यान रखना है। इसकी स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। 1946 में मुख्यालय को न्यूयॉर्क स्थानांतरित कर दिया गया था। संयुक्त राष्ट्र ने 2024 को अंतर्राष्ट्रीय ऊँट वर्ष घोषित किया है, ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। और फिर इसकी थीम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन अभी इसकी थीम घोषित नहीं हुई है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno की स्थापना कब हुई थी? देखो फ्रेंड्स, आपको ना शॉर्ट में संयुक्त राष्ट्र भी मिल सकता है लिखा हुआ और यूएन साथ में लिखा हुआ मिल सकता है, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, दोनों एक ही चीज़ है, चाहे संयुक्त राष्ट्र बोल लो चाहे संयुक्त राष्ट्र संघ बोल लो। तो पूछा गया इसकी स्थापना कब हुई थी, ये क्वेश्चन एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी 24 अक्टूबर 1945। ईयर याद रखना है, 1945 में स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर को।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी न्यूयॉर्क अमेरिका में संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय स्थित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान में महासचिव कौन हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option B Antonio Guterres. Antonio Guterres संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान में महासचिव हैं 2024 में। संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल देश के हैं। एंटोनियो गुटेरस संयुक्त राष्ट्र के नौवें नंबर के महासचिव हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत कब संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno का सदस्य बना था? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था भारत। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र के प्रतीक चिन्ह में किसकी दो शाखाएं हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी जैतून की, जिसे कि ऑलिव भी कहा जाता है। ठीक है, ये आप ये देख रहे हो ना दो शाखाएं, ये इसी की बात हो रही है कि दो शाखाएं किसकी हैं, तो दो शाखाएं हैं जैतून की। ठीक है, जिसे कि ऑलिव भी कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रतीक चिन्ह जैतून की शाखाएं हैं। इसमें दुनिया का नक्शा बना हुआ है और इसके चारों ओर जैतून की पत्तियां हैं। यह पत्तियां विश्व शांति का संकेत करती हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए विश्व शांति एवं सुरक्षा। ये है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र शब्द किसने दिया था? ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर हो जाता है option C Franklin D Roosevelt. Franklin D Roosevelt, इन्होंने संयुक्त राष्ट्र शब्द दिया था। संयुक्त राष्ट्र नाम संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा गढ़ा गया था। संयुक्त राष्ट्र द्वारा 1 जनवरी 1942 को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान घोषणा में इसका उपयोग पहली बार किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य और अस्थायी देशों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए 5 हैं स्थायी सदस्य और 10 हैं अस्थायी देश। ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के जो 5 स्थायी सदस्य देश हैं वो कौन-कौन से हैं? अमेरिका है, यूनाइटेड किंगडम है, रूस है, चीन है और फ्रांस है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी वर्ष 2001 में। वर्ष 2001 में विश्व का जो सर्वोच्च पुरस्कार है नोबेल पुरस्कार, ठीक है, नोबेल शांति का नोबेल पुरस्कार, ये मिला था uno को। कब? वर्ष 2001 में। संयुक्त राष्ट्र और इसके महासचिव कोफी अन्नान को बेहतर संगठित और अधिक शांतिपूर्ण दुनिया के लिए उनके काम के लिए नोबेल शांति पुरस्कार मिला वर्ष 2001 का।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति थे। अटल बिहारी वाजपेयी ने 4 अक्टूबर 1977 को संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र के बत्तीसवें अधिवेशन में हिंदी में भाषण दिया था। अटल बिहारी वाजपेयी ने जिस समय संयुक्त राष्ट्र में हिंदी में भाषण दिया वह उस समय भारत के क्या थे? विदेश मंत्री थे, प्रधानमंत्री नहीं थे, विदेश मंत्री थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 24 अक्टूबर को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता है option C Trygve Lie. Trygve Lie संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव का नाम है। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन है? त्रिग्वे ली, जो कि कहाँ के हैं? नॉर्वे देश के। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र महासचिव का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 5 वर्षों का होता है संयुक्त राष्ट्र महासचिव के का, महासचिव का कार्यकाल। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राष्ट्र संघ कार्यकाल कार्यालय की कार्यकारी भाषा कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अंग्रेजी और फ्रेंच। इंग्लिश एंड फ्रेंच जो है ये कार्यकारी भाषा है। संयुक्त राष्ट्र संघ में छः स्वीकृति भाषा है, वो कौन सी है वो देख लीजिए, इंग्लिश, फ्रेंच, चाइनीज़, अरबी, रूसी और स्पेनिश। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देश कितने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 193 हैं सदस्य देश प्रेजेंट में। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno का 193वां सदस्य देश है दक्षिण सूडान। 2011 में दक्षिण सूडान संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था। संयुक्त राष्ट्र के दो ऑब्जर्वर देश भी हैं, कौन कौन से? फिलिस्तीन और होली सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी टोटल मिला के छः अंग है संयुक्त राष्ट्र संघ के। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए विजय लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं। विजय लक्ष्मी पंडित भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी। 1953 से 1954 तक संयुक्त राष्ट्र महासभा की आठवीं अध्यक्ष के रूप में इन्होंने कार्य किया है। अगला क्वेश्चन है, 2001 में संयुक्त राष्ट्र को जब नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उस समय महासचिव कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option B Kofi Annan. Antonio Guterres संयुक्त राष्ट्र के सातवें महासचिव थे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का क्या अर्थ है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी निषेधात्मक वोट। ये आपको ध्यान रखना है, संयुक्त राष्ट्र संघ में जो वीटो का अर्थ है वो होता है निषेधात्मक वोट।
सुरक्षा परिषद में वीटो निषेधात निषेधाधिकार का अधिकार है, अधिकार स्थायी सदस्य के पास होता है। सबसे अधिक बार वीटो पावर का इस्तेमाल रूस देश ने किया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन से दो देश संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno के सदस्य नहीं हैं? चार ऑप्शन हैं आपके पास। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए वेटिकन सिटी और ताइवान। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी नीदरलैंड के हेग शहर में। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? पंद्रह है, ये आपको ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का जो कार्यकाल होता है वो नौ वर्ष का होता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना 26 जून 1945 को हुई थी। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा द्वारा। अगला क्वेश्चन है, पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड यानी कि विश्व का संसद किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी जनरल असेंबली को पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कितने देशों के प्रतिनिधियों द्वारा संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक चार्टर पर 26 जून 1945 को हस्ताक्षर किए गए थे? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 50। अगला क्वेश्चन, 1945 में जब संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी उस समय सदस्य देश कितने हैं? तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी इक्यावन। और मैंने आपको बताया था ना पोलैंड बाद में ऐड हुआ था। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र अंग का अंग सचिवालय का अध्यक्ष कौन होता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा, यहाँ पे पूछा गया है कि जो संयुक्त राष्ट्र का अंग है ना सचिवालय, इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र महासचिव। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno की लाइब्रेरी का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता है option A Dag Hammarskjold library. ये है संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी का नाम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को दुनिया का पुलिसमैन कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी सुरक्षा परिषद। ये आपको ध्यान रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो सुरक्षा परिषद है ना, इसे पुलिसमैन ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल मार्च 1971 में किसके किस देश ने किया था? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी अमेरिका ने। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और हमारा जो चैनल है Ravi Study GK, जहाँ पे भी वीडियो देख रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप शेयर करिए। देखो फिर इस चैनल का पहले नाम था Ravi study I Q G K, अब हो गया है Ravi Study GK.
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय के लिए किसने ज़मीन दान में दी थी? तो राइट आंसर हो जाता है option B John D Rockefeller ने। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno के ध्वज को अपनाया गया था कब? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए 1947 में। अगला क्वेश्चन है, 10 जनवरी 1946 को संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली बैठक कहाँ पर हुई थी? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी लंदन में पहली बैठक हुई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की 10 जनवरी 1946 को। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि uno के प्रथम एशियाई महासचिव का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी यू थांट, जो कि हैं म्यांमार के। ये संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान चार्टर में कितने अध्याय और अनुच्छेद हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 19 अध्याय और 111 अनुच्छेद हैं। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पहले भारतीय न्यायाधीश कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए नगेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका को क्या कहते हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए सुरक्षा परिषद कहते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्यपालिका को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। 1945 में इक्यावन देशों के प्रतिनिधियों ने कहाँ संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के लिए ड्राफ्ट तैयार किया था? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी सैन फ्रांसिस्को में। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष कब संयुक्त राष्ट्र महासभा का सम्मेलन होता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी सितंबर में। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र ध्वज को महासभा द्वारा कब अपनाया गया था? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 20 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, कि संयुक्त राष्ट्र महासचिव की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हो गई थी? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी डैग हैमरस्कोल्ड। ये आपको ध्यान रखना है। डैग हैमरस्कोल्ड जो कि स्वीडन के थे, संयुक्त राष्ट्र के दूसरे महासचिव के रूप में इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के पहले अफ्रीकी महासचिव का क्या नाम है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी बाउट्रोस घाली। ये नाम आपको ध्यान रखना है, संयुक्त राष्ट्र के पहले अफ्रीकी महासचिव थे। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र का मूल प्रति कहाँ सुरक्षित रखी गई है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अमेरिका में। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में कुल कितने शब्द, अध्याय व धाराएं हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए पंद्रह हज़ार शब्द, उनतीस अध्याय और एक सौ इक्कीस धाराएं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र महासभा को संसार की नगर सभा किसने कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option A Thomas Thomas Schuman.
अगला क्वेश्चन, सुरक्षा परिषद को संयुक्त राष्ट्र की कुंजी किसने कहा था? ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए पामर और पार्किंस ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र किस धारा में वीटो पावर के बारे में बताया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए धारा 27। संयुक्त राष्ट्र का जो धारा 27 है इसमें वीटो पावर के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र का बजट कौन पेश करता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी महासचिव जो होते हैं ये संयुक्त राष्ट्र का बजट पेश करते हैं। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र के किस अंग ने 1 नवंबर 1994 से अपने कार्य को औपचारिक रूप से निलंबित कर दिया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी न्यास परिषद। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2023 को किस रूप में घोषित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र मानव जाति को स्वर्ग में ले जाने के लिए नहीं बनाया गया था बल्कि मानवता को नरक से बचाने के लिए बनाया गया था, यह किसने कहा? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए डैग हैमरस्कजोल्ड। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी टोक्यो में। टोक्यो जापान में संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय का मुख्यालय स्थित है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र शब्द की शुरुआत किसने की? ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राइट आंसर हो जाता है option B Franklin D Roosevelt. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने अंग शामिल हैं? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी छः अंग शामिल हैं संयुक्त राष्ट्र में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, संयुक्त राष्ट्र संगठन की स्थापना कहाँ हुई थी? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सैन फ्रांसिस्को। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण गतिविधियों का समन्वय करने वाला अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। आखिरी क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन की घोषणा किस वर्ष में अपनाई गई थी? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी 1993 में। एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड्स ये आपको मैंने कंप्लीट वीडियो दे दी, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के ऊपर या united nations के ऊपर। I hope आपको वीडियो की क्वालिटी कंटेंट पसंद आया होगा। अब आपके लिए दो क्वेश्चन का टेस्ट है जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। साथ में ये ज़रूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे पढ़ना है, वो वीडियो भी आपके लिए मैं ज़रूर लेकर आऊँगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपके लिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन है।
दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है आपके पास। दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने ना मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो आपको कैसी लगी है आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। वीडियो कंप्लीट हुई है, अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बिल्कुल डिटेल में देता हूँ। देखो, अगर आपको कोई भी बुक बाय करनी है उसके लिए वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ से जाके आप हमारी बुक्स बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। आपको करंट अफेयर्स की बुक चाहिए या जी के जी एस की बुक चाहिए वो भी आपको मिल जाता है। इलेवन थाउजेंड जी के जी एस की जो बुकलेट हमारी वो भी आ चुकी है, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाके आप बाय कर सकते हो W W W dot Ravi books P D F dot com. साथ में अगर आपको कोई भी करंट अफेयर्स या जीएस का नोट्स चाहिए, mobile application Ravi study app है, इसे अपने फ़ोन में आप इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे आपको करंट अफेयर्स के नोट्स मिल जाते हैं, जीएस के नोट्स मिल जाते हैं, कोई भी आपको टेस्ट सीरीज चाहिए वो आपको मिल जाती है। साथ में ही मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो हम डेली करंट अफेयर्स आपको पढ़ाते हैं ना, current affairs by Ravi YouTube channel पे, उसका फ्री पीडीएफ भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। Mobile application Ravi study app को ज़रूर इंस्टॉल करना अपने फ़ोन में। हमारा टेलीग्राम है Ravi Study GK, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, टेलीग्राम पर जाके। और सबसे मेन बात तो यही थी कि मोबाइल एप्लीकेशन को आप ज़रूर इंस्टॉल करना, रवि स्टडी ऐप। बहुत सारा मटेरियल है इसमें। आने वाले टाइम में हम वीडियो कोर्स भी लॉन्च करने वाले हैं हर सब्जेक्ट के, ठीक है, तो वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में। क्वालिटी सबसे बेस्ट रहेगा पूरे यूट्यूब के ऊपर। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.